नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Knowledge Sathi पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी हम अपनी एक सीरीज चला रहे हैं जिसमें हम अलग-अलग हेल्थ केयर बॉडीज़ को और उनके द्वारा दी जाने वाली एक्रेडिटेशन सर्विसेज के बारे में बात कर रहे हैं। दोस्तों, अभी तक हम NABH, NABL, JCI और QCI जैसी एक्रेडिटेशन बॉडीज़ के बारे में डिटेल में बात कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक हमारी ये वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप ऊपर आई बटन पर जाकर हमारी इस प्लेलिस्ट को देख सकते हैं और इन बॉडीज से जुड़ी अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, हमारे पिछले वीडियो में हमने बात की NABH accreditation for imaging service centres. दोस्तों, आज के इस वीडियो का हमारा टॉपिक है NABH for nursing excellence. दोस्तों, ये NABH का सबसे ज़्यादा अनहर्ड एक्रेडिटेशन सर्टिफिकेट है जिसके बारे में कम ही लोग जानते हैं या फिर सिर्फ वो लोग जानते हैं जो रेगुलरली NABH कंसल्टेशन में एक्टिव हैं। साल 2014 में दोस्तों NABH ने अपना ये प्रोग्राम लॉन्च किया था clinical आउटकम्स, पेशेंट सेफ्टी और सेटिस्फेक्शन को बढ़ाने के लिए। हॉस्पिटल्स के सामने दोस्तों कई सारे चैलेंजेस आते थे, जैसे कि नर्सेस की कमी, नर्सेस का डिफरेंट लेवल्स पर एंगेजमेंट, चाहे आप बात करें बेड साइड की या फिर आप बात करें मैनेजमेंट में या फिर कुछ अदर एक्टिविटीज़ में जहां पर नर्सेस की डिमांड ज़्यादा थी, जैसे कि क्वालिटी इंप्रूवमेंट में, डेटा कलेक्शन में या फिर रिपोर्टिंग में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं NABH Nursing Excellence Certification की हमारे इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। साथ ही पास बने बेल आइकन के बटन को भी दबाइए, जिससे कि आपको हमारी आने वाली वीडियोस मिस ना हो और आपको आई बटन पर जाकर हमारी वीडियोस को ना देखना पड़े। दोस्तों, नर्सेस किसी भी हेल्थ केयर से जुड़े क्वालिटी प्रोग्राम की कॉर्नर स्टोन यानी कि एक इंटेग्रल पार्ट होती हैं, जिनके बगैर आगे के बारे में सोचना पॉसिबल नहीं हो पाता। दोस्तों, नर्सेस की इंपॉर्टेंस और उनके रोल को देखते हुए NABH ने नर्सिंग एक्सेलेंस स्टैंडर्ड्स को फ्रेम किया और गाइडलाइंस को बनाया, जिससे कि एक हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन में दी जा रही नर्सिंग सर्विसेज को इवेल्युएट किया जा सके। दोस्तों, नर्सिंग एक्सेलेंस स्टैंडर्ड्स का फर्स्ट एडिशन चैप्टर्स में डिवाइडेड है, जो कि कई सारे प्रोफेशनल, एडमिनिस्ट्रेटिव और नर्सिंग के गवर्नेंस एस्पेक्ट पर फोकस करता है। अगर हम NABH Nursing Excellence Standards को देखें दोस्तों, तो यहाँ पर हमें सात स्टैंडर्ड देखने को मिलते हैं, जिनमें शामिल है nursing resource management, nursing care of patient, management of medication, education, communication and guidance, infection control practices, empowerment and governance and nursing quality indicators. दोस्तों, इस सर्टिफिकेशन से होने वाले अगर हम बेनिफिट्स की बात करें तो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, ये कॉन्टिन्यूअस दोस्तों क्वालिटी इंप्रूवमेंट को बढ़ाता है, नर्सिंग केयर सेफ, इफेक्टिव और कॉम्पिटेंट बनाता है हमारी नर्सेस को, प्रोफेशनल नर्सिंग प्रैक्टिसेस को रेगुलेट करता है, गाइड करता है और प्रमोट करता है। साथ ही कम्युनिटी में दोस्तों आपके सेंटर को लेकर कॉन्फिडेंस को बढ़ाता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग ट्रीटमेंट के लिए आपके Hospital या सेंटर की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, नर्सिंग केयर के लिए नर्स एडमिनिस्ट्रेटर्स और सुपरवाइजर्स को गाइडलाइन भी प्रोवाइड करता है, जिसको फॉलो करके वो अपने वर्क को अच्छे से कर पाते हैं। इसमें दोस्तों सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है Hospital के नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ को। certification को लेते हैं NABH की ओर से तो सबसे ज़्यादा सेटिस्फाइड जो होते हैं वो आपके हेल्थ के वर्कर्स होते हैं, क्योंकि दोस्तों उन्हें लगातार सीखने को मिलता है, एक अच्छा एनवायरनमेंट मिलता है और leadership skills दोस्तों उनके अंदर आते हैं। साथ ही उनके काम करने की एफिशिएंसी और कॉम्पिटेंसी बढ़ती है और वो अच्छे से फंक्शन कर पाते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों इस certification का फ़ायदा ये होता है कि ये प्रोफेशनल डेवलपमेंट को बढ़ाता है, नॉलेज को बढ़ाता है और कॉम्पिटेंसीज को बढ़ाता है, जिसके चलते पूरी टीम दोस्तों एक सिस्टमेटिक वे में काम करने लगती है और अकाउंटेबल हो जाती है अपने वर्किंग के लिए, जिनमें शामिल हैं दोस्तों हमारे सभी स्टाफ जैसे कि नर्सेज, मेडिकल स्टाफ और पैरामेडिकल स्टाफ। अब सवाल उठता है कि इस certification प्रोग्राम के लिए कौन अप्लाई कर सकता है, तो इसका जवाब है कोई भी हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन जो केयर सर्विसेज को प्रोवाइड करती है, चाहे वो स्मॉल Hospital हो, लार्ज Hospital हो या फिर नर्सिंग होम हो। दोस्तों Nursing Excellence Certification के लिए अप्लाई करने के लिए Hospital या केयर सेंटर को कुछ प्रैक्टिसेस को फॉलो करना ज़रूरी होता है। क्या है ये प्रैक्टिसेस? तो दोस्तों आपका Hospital अभी वर्क कर रहा हो, यानी कि एक्टिव हो, आप पेशेंट सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो, आपने दोस्तों कम से कम तीन महीने तक NABH के स्टैंडर्ड्स को अपने Hospital में या सेंटर पर प्रैक्टिस किया हो, इम्प्लीमेंट किया हो और ऑर्गेनाइजेशन दोस्तों जो भी एक्शन ले रही हो वो NABH की गाइडलाइंस के बेसिस पर ले रही हो। अगर दोस्तों आप तीन महीने से NABH के स्टैंडर्ड्स पर फंक्शनिंग कर रहे हैं और उन्हें फॉलो कर रहे हैं तो इसके बाद दोस्तों आपको नर्सिंग एक्सेलेंस प्रोग्राम के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होता है NABH की वेबसाइट पर। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने Hospital या केयर सेंटर पर तीन महीने तक स्टैंडर्ड्स को फॉलो करना होता है। उसके बाद दोस्तों NABH certificate के लिए NABH की वेबसाइट पर जाकर आपको अप्लाई करना होता है। अप्लाई आप कैसे कर सकते हैं दोस्तों? तो अप्लाई आप ऑनलाइन कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको दोस्तों NABH के स्टैंडर्ड्स को परचेज करना होगा इम्प्लीमेंट करने के लिए। परचेज भी दोस्तों आप वेबसाइट से कर सकते हैं, जिसका कॉस्ट है पंद्रह सौ रुपये। तो इन स्टैंडर्ड्स को लेके आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद फिर दोस्तों आप NABH certification के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको कुछ रिक्वायरमेंट होगी, जैसे कि आपको एक नया ईमेल आईडी बनाना होगा या रजिस्टर करना होगा, Nursing Excellence Certification को आप चूज करना होगा। इसके बाद दोस्तों NABH आपकी ईमेल आईडी और पासवर्ड को एक्टिवेट कर देगा, जिसको आप बाद में कभी भी लॉगिन करने के लिए यूज कर सकते हैं। अप्लाई करने का दोस्तों एक प्रोसेस रहता है। क्या होता है वो प्रोसेस? तो आप दोस्तों अपनी स्क्रीन पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले दोस्तों आपको तीन महीने के लिए स्टैंडर्ड्स को अप्लाई करना होता है Hospital में। उसके बाद आपको दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म को भरना होता है, अपने डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करना होता है और एप्लीकेशन फ़ी को सबमिट करना होता है।
थर्ड स्टेप में दोस्तों यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट आपको मिल जाता है NABH की ओर से, जिसके बाद दोस्तों आपका एक असेसमेंट होता है जो कि ऑन साइट, रिमोट, डेस्कटॉप या हाइब्रिड, वो ऑप्शन दोस्तों आपके पास रहेगा कि आप उस असेसमेंट को किस तरह से कराना चाहते हैं। असेसमेंट के बाद दोस्तों आपका रिव्यू होता है असेसमेंट रिपोर्ट का, यानी कि जो भी Hospital में आपके मिसिंग था या जिस एक्शन को लेने की ज़रूरत है वो आपको दोस्तों बताया जाता है, जिसको आप करेक्टिव एक्शन और प्रिवेंटिव एक्शन के नाम से जानते हैं। तो उन एक्शंस को दोस्तों आपको कंप्लीट करना होता है, उसके बाद फिर आपको सबमिट करना होता है NABH को। जब दोस्तों आप करेक्टिव एक्शन और प्रिवेंटिव एक्शन ले लेते हैं किसी भी नॉन कन्फॉर्मिटी के लिए, उसके बाद दोस्तों आपको अप्रूवल मिल जाता है सर्टिफिकेट के लिए सर्टिफिकेशन कमेटी की ओर से। अप्रूवल मिलने के बाद दोस्तों इशू हो जाता है आपका सर्टिफिकेट, यानी कि जो आपका सर्टिफिकेट है NABH का वो आपको मिल जाता है, जिसका आप यूज़ कर सकते हैं। बाद में दोस्तों आपको इस सर्टिफिकेट के लिए रिन्यू कराना होता है। रिन्यू दोस्तों आपको कम से कम छः महीने पहले कराना होता है, जब आपका टाइम एक्सपायर होने वाला होता है। तो इस तरह से दोस्तों ये आपका प्रोसेस काम करता है सर्टिफिकेशन के लिए। अब दोस्तों हम अगर बात करें सर्टिफिकेशन की फ़ी क्या होती है, तो यहाँ पर जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं दोस्तों, जनरल ब्रोशर के लिए दोस्तों कोई भी कॉस्ट नहीं होता है, वेबसाइट पर जाकर आप देख सकते हैं। अगर आप स्टैंडर्ड्स को परचेज करना चाहते हैं नर्सिंग एक्सीलेंस के, तो उसका पंद्रह सौ रुपये कॉस्ट होता है, जिसकी हार्ड कॉपी आपको मिल जाती है। उसके अलावा दोस्तों कितना चार्ज होगा NABH का वो डिपेंड करेगा आपके बेड साइज़ पर, यानी कि Hospital का बेड साइज़ क्या है। मान लीजिए अगर आपका Hospital 10 से 30 बेड का है और एक दिन के लिए एक ही यहाँ पर असेसर आ रहा है आपके यहाँ असेसमेंट के लिए, तो आपका कॉस्ट होगा दोस्तों पच्चीस हज़ार रुपये एप्लीकेशन का, जिसमें आपका एनुअल फ़ी भी पच्चीस हज़ार ही रहेगा दोस्तों। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें आपका Hospital इकतीस से सौ बेड का हो और दो लोग आ रहे हों दोस्तों असेसमेंट के लिए एक दिन के लिए, तो यहाँ पर आपका कॉस्ट होगा पैंतालीस हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ी का, और एनुअल जो आपका फीस जाएगा वो भी दोस्तों पैंतालीस हज़ार रुपये जाएगा। सौ बेड से लेके तीन सौ पचास बेड का दोस्तों अगर Hospital हो और चार लोग दोस्तों अगर आपके यहाँ पर आते हैं असेसमेंट के लिए दो दिन के लिए, तो यहाँ पर दोस्तों आपका कॉस्ट होगा पचपन हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ी का। वहीं आपका एनुअल फ़ी भी दोस्तों पचपन हज़ार ही रहेगा। वहीं तीन सौ इक्यावन से ऊपर अगर तीन सौ इक्यावन से ज़्यादा बेड का आपका Hospital है तो सिक्स मैन डे यहाँ पर आपको मिलेंगे दोस्तों। यहाँ पर कॉस्ट होगा आपका पैंसठ हज़ार रुपये और एनुअल फ़ी भी दोस्तों आपकी पैंसठ हज़ार ही रहेगी। अब यहाँ पर दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको याद रखनी होंगी, जिनमें शामिल है कि दोस्तों जो आपका फ़ी होगा Hospital का, उसमें दोस्तों travelling expense, lodging, boarding of assessor, ये सारे एक्सपेंस काउंट नहीं होंगे। ये सभी एक्सपेंसेस दोस्तों Hospital को बेयर करने होंगे। यानी कि जो भी असेसर आएगा दोस्तों आपके यहाँ असेसमेंट करने के लिए, उसके जो बोर्डिंग चार्जेस होंगे, ट्रैवल चार्जेस होंगे, वो दोस्तों आपको बेयर करने होंगे एक Hospital के तौर पर।
दस परसेंट का दोस्तों आपको डिस्काउंट भी यहाँ पर मिल जाएगा अगर Hospital दो साल की अपनी इंस्टॉलमेंट एक ही बार में पे कर देते हैं। साथ ही दोस्तों फीस जो है आपको वो ऑनलाइन पे करनी होगी, ऑफलाइन का यहाँ पर ऑप्शन नहीं रहता है। दोस्तों लोगों के यूज़ के लिए भी कुछ गाइडलाइंस NABH ने दी हैं जिनको फॉलो करना आपको बहुत ज़रूरी हो जाता है। दोस्तों अगर लोगों का किसी भी तरह से मिसयूज़ होता है, यानी कि NABH का लोगो आप किसी भी गलत तरीके के लिए यूज़ करते हैं या फॉर एनी रॉन्ग मीन, तो वहाँ पर दोस्तों कोई एक्शन लिया जा सकता है NABH की ओर से आपके Hospital के अगेंस्ट। तो दोस्तों जो गाइडलाइंस बताई गई हैं उन गाइडलाइंस को आप अच्छे से पढ़ लीजिए और कैसे उसको फॉलो करना है वो भी आप उसको ज़रूर ध्यान दीजिए, क्योंकि लोगों का यूज़ दोस्तों आपको बहुत केयरफुली करना है जब आपको अक्रेडिटेशन मिल जाता है। अब दोस्तों एक बहुत ही ज़रूरी चीज़, किन एक्टिविटीज़ को करने से आपका NABH का सर्टिफिकेट टर्मिनेट हो सकता है, यानी कि NABH ने दोस्तों कुछ कंडीशंस बताई हैं, अगर जिनको आप करते हैं या ऐसा पाया जाता है आपके Hospital में तो दोस्तों आपके NABH का सर्टिफिकेशन टर्मिनेट हो सकता है और आपसे NABH का टैग छिन जाएगा। क्या है दोस्तों वो कंडीशन? मान लीजिए अगर आपने जो अपना फ़ी है वो टाइम पर पे नहीं किया और वो डिले हो जाता है आपको ईमेल मिलने के बाद भी, या फिर दोस्तों कोई एडवर्स एक्शन आपके अगेंस्ट लिया जाता है किसी रेगुलेटरी बॉडी की तरफ से, मान लीजिए Hospital में कुछ पाया जाता है जिस जिसके चलते Hospital पर किसी भी तरह का कोई एक्शन लिया जाता है जो लॉ अबाइडिंग है या अगेंस्ट द लॉ है, तो वहाँ उस केस में भी दोस्तों NABH का सर्टिफिकेशन आपसे छिन सकता है। पेशेंट सेफ्टी को लेके दोस्तों बहुत ज़्यादा सीरियस कुछ इंसिडेंट Hospital में होता है तो उसके चलते भी यहाँ पर सर्टिफिकेट टर्मिनेट होने के चांसेस रहते हैं। उसके अलावा अगर आप NABH के स्टैंडर्ड्स को फॉलो नहीं कर रहे हैं certification मिलने के बाद, तो उस केस में भी दोस्तों यहाँ पर आपका टर्मिनेशन पॉसिबल हो सकता है। NABH एक सरप्राइज विजिट करते हैं अक्रेडिटेशन मिलने के बाद। जब आपका अक्रेडिटेशन मिल जाता है तो साल में एक से डेढ़ साल के अंदर दोस्तों NABH एक सरप्राइज विजिट करते हैं किसी भी Hospital में ये देखने के लिए कि वहाँ पर स्टैंडर्ड्स को प्रॉपरली फॉलो किया जा रहा है या नहीं। तो ऐसे में अगर आपका Hospital पाया जाता है कि वो NABH के स्टैंडर्ड्स को फॉलो नहीं कर रहा है तो उस केस में आपके Hospital का certification टर्मिनेट किया जा सकता है। दोस्तों अभी तक 21 Hospital ने नर्सिंग एक्सेलेंस प्रोग्राम के लिए अप्लाई किया है, जबकि 136 हॉस्पिटल्स को दोस्तों Nursing Excellence Certification ऑलरेडी मिल चुका है। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो NABH के एक प्रोग्राम जिसका नाम है certificate in nursing excellence for hospitals. आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और हम सारी जानकारी आपके साथ शेयर कर पाए। अगर आपको लगता है दोस्तों वीडियो में हम कुछ और ऐड कर सकते थे या किसी और टॉपिक पर दोस्तों आप वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम कोशिश करेंगे दोस्तों उस टॉपिक के ऊपर वीडियो लाने की। वीडियो में दोस्तों आप अंत तक बने रहे उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।